तो देखे आज हम राउंड टू की जो आल दिया एम्स के कटाफ है। है कियमे वाजे बताएंगे, सभी 20 एम्स कॉलेज के कटाफ के के बारे में तो देखें जो एम्स दे लहीं है। इसमें राउंड टू में कोई भी नया सीट अलाउटमेंट नहीं हुआ है। जो first round का cut off था वही रहेगा, यहाँ पर कोई भी नई seat allot नहीं हुई second round में, जो M's जोधपुर है, इसमें भी कोई भी नया seat का allotment नहीं हुआ है, और M's के लिए हम first round का cut off आपको बता चुके है, यह first round का है, गोपाल में देखे, इसमें जो seat का allotment हुआ है, जनरल कैटिगरी में, जो M's है 715 और rank 79, जनरल कैटिगरी के लिए है, इसमें EWS में कोई नया seat का allotment नहीं हुआ, OBC के लिए 700 mask पे 100, 1,033 rank पे allotment हुआ है, और SC के लिए 700 mask पे 1,200, 621 के यह है rank, SC के लिए, HT में कोई नया seat का allotment नहीं हुआ है, M's भुमनेस्वर के लिए 705 mask पे, चनरल कैटिगरी में new allotment हुआ है, जो rank होगी 620 rank पे, EWS में 695 mask पे, यह 1,940 rank पे allotment हुआ है, OBC में 700 mask पे, यह 1,278 rank है का allotment हुआ, SC के लिए जो cutoff है यह, इसमें कोई भी नया seat का allotment नहीं हुआ, CASHT के लिए 653 कट ओफ रहा है, यह mask है, rank 24,290 rank है, M's रिशी के इसमें 705 rank के जनरल कैटिगरी के लिए है, 705 mask, 595 rank, EWS में कोई नया seat का allotment नहीं हुआ, OBC में 700 mask पे, 1139 rank के cutoff गया है, C681 mask पे, यह 6520 rank है, CASHT के लिए 671 mask पे cutoff गया है, और यह rank 11,941 है, M's पटना के लिए round second का जो cutoff है, 700 mask जनरल कैटिगरी का है, 1389 rank है, EWS के लिए 695 marks और 2556 rank है, OBC के लिए 696 marks और 1859 rank है, KSC के लिए 662 mask और जो rank होगी 17,486, KST के लिए 663 marks और rank 42,342, M's रायपूर के लिए, जनरल कैटिगरी में 700 marks पे 1180 rank है, EWS में 695 marks पे तो rank है, वो 2371 है, OBC में 695 marks पे 2016 के rank होगी, EWS के लिए 669 marks पे 113,250 rank है, और HST के लिए 646 marks पे 29,829 rank है, जनरल के लिए 705 marks पे 758 rank, EWS में 700 marks पे 1204 rank, OBC में 700 marks पे तो cutoff आई ये 1470 rank होगी, SC पे यहाँ पर कोई नया अलॉट्मेंट नहीं हुआ, HST में 655 marks पे ये 23,240 rank, M सराइवरेली, ठीकि M सराइवरेली में जो round second का cutoff है, 692 marks और ये 2852 rank है, EWS में 687 marks और 4216 rank, OBC में 690 marks है round 2 के, और जो rank है ये आपके 3480 rank, SC में 648 marks है, rank 28489, HST में जो marks है 623 और rank 51,446, General category में M समंगला गिरी का जो cutoff है, 700 marks गया है, ये 1189 rank है, EWS 695 marks cutoff गया है, 2260 rank है, OBC 690 marks, जो rank है 3575, SC में 655 marks पे cutoff गया है, rank 22508 है, M स गोरखपुर के लिए जो cutoff गया है, General category में, ये आपका 695 गया है, ये marks हैं, और जो rank है, वो 2319 है, EWS 690 marks और 3254 rank, OBC के लिए 693 marks, 2731 ये rank होगी, SC के लिए 662 marks और जो rank है, वो 17451 ST के लिए 628 marks और जो rank है, वो 47,073, M स बीवी नगर के लिए जो cutoff है, General category का 695 और इसकी जो rank होगी, 2530, EWS के लिए 686 और जो rank होगी, 4496, OBC के लिए जो marks होंगे, ये cutoff 690 है, राउंड टू के लिए, और जो rank है, वो 3892, ये 80 के लिए, marks 654, और जो rank है, 23710, ये 80 के लिए 645 marks है, तो rank है 31093, तीकि, M स भटिंडा के लिए, जो cutoff है, General category, जो marks है, 700, और जो rank होगी, 1609, और EWS के लिए 690 marks, rank 3272, OBC के लिए 695, marks और rank 2176, ये C के लिए 667, मार्स रैंक 14265, और स्थी के लिए यहाँ पर कोई नया seat का अलॉट्मेंट नहीं हुआ है, M स कल्यानी के लिए, जनरल केटिग्री में जो cutoff गया है, round 2 का 695 marks, ये rank है 2435, और EWS के लिए 691 marks, और जो rank है वो 2956, OBC के लिए 690 marks, और जो rank है वो 3374, और आपका SC के लिए 657 marks, और जो rank है, 20,660, ये आपका ST के टिग्री के लिए 619 marks हैं, और जो rank है, 56211, जो आपका जनरल के टिग्री का, M से देवगर के लिए जो cutoff है, 690 है, जो rank जो होगी 3361, और EWS के लिए 685, और जो rank होगी वो 4809, के बाद OBC के लिए 690 marks, rank 3988, और SC के लिए 646 marks, rank 30,075, एस्ट के लिए 614 marks, rank 61,493, M से राजकोट के लिए, cutoff है 695 marks है, जनरल के टिग्री का, 2,109 rank, EWS के लिए 690 marks, rank 3,824, OBC के लिए 691 marks, rank 3,121, SC के लिए 651 marks, rank 25,369, ST के लिए 632, ये marks है, rank 43,288, M से गुहाटी के लिए, round 2 का जो cutoff है, चनरल के लिए 690, और जो rank है, 3,688, EWS के लिए, 685 marks है, rank 5,164, OBC के लिए, तो marks है, 686, और rank 4,701, SC के लिए, तो marks होंगे, 645, rank 30,000, 9,968, JST के लिए, 620 marks, और rank 54,623, M से जम्मू के लिए, जनरल कैटिगरी का, cutoff है 690, ये rank होगी, 3,755, EWS के लिए, 685 marks, 5,204 rank, और OBC के लिए, 686 marks, 4,718 rank, JST के लिए, 645 marks, और rank 31,135, JST के लिए, 629 marks, और rank 46,129, M से बिलासपुर के लिए, जनरल कैटिगरी का, 695, तो rank होगी, के लिए, 1,948, EWS के लिए, 688, ये rank, 4,135, OBC के लिए, 690, marks rank, 3,386, SC के लिए, 660 marks, और rank होगी, 19,526, ST के लिए, 648 marks, और rank होगी, 28,133, M से मदुराई के लिए, 684 marks, और rank होगी, 5,807, EWS के लिए, 675 marks, rank 9, 9,200, OBC के लिए, 680 marks, rank 7,280, EWS C के लिए, 634 marks, rank 40,973, EWS T के लिए, 604 marks, rank 72,945, जो भी, student meet, 2025 के लिए, preparation कर रहे हैं, उनके लिए, हम यहाँ पर देखिए, अपने चैनल पर, लाइफ 3 class physics की करते हैं, जो, इसमें, प्रिविएस एर, questions को भी, discuss करेंगे, और इसके timing, जो है, वो morning में, एक class, हम 8 a.m. पे लेते हैं, दूसरी, 2 p.m. पे, morning में, 11th का, लेफ से चल रहा है, और इसमें, 12th का, तो इसको आप, लाइफ जो भी, स्ट्वेंट करना चाहें, 2025 के लिए, जो प्रिप्रेशन कर रहे हैं, वो कर सकते हैं, और, 2026 वाले भी कर सकते हैं, morning का वैच, इसमें, हम 11th पढ़ा रहे हैं, वैसे, ट्राइल्स भी पढ़ाएंगे बाद में, ओके, थैंक यू,